हमें इस बात को भी अपने जीवन में घटित करना होगा, अपने जीवन पर उतारना होगा, अपने जीवन में समाहित करना होगा कि हम कैसे अन्य जीवों के धन, अन्य लोगों के धन, संपत्ति आदि चीज़ों पर कुदृष्टि कैसे डाल देते हैं। हम उन्हें अपना बनाने का प्रयास कैसे करने लगते हैं, उन्हें अनाधिकृत पा लेने की हम कोशिश कैसे करने लगते हैं। यही एक क्षण होता है, यही समय होता है जब हमारी नियत डगमगा रही होती है। ऐसे ही समय पर तो संतुलन एवं समन्वय की ज़रूरत होती है। यदि इस क्षण पर हम खुद को संतुलित कर लेते हैं तो हम उस पाप कर्म से बच जाते हैं। पर अधिकांश ऐसा नहीं होता। अधिकांश लोग तो अन्य धन, अन्य लोगों के धन, संपत्ति, द्रव्य पर कुदृष्टि ही डालते रहते हैं। उन्हें लगता है कि यह मुझे मिल जाए तो अच्छा होगा। बेहतर होता कि वे मेहनत करके ईमानदारी से इन सभी चीज़ों को पाने की कोशिश करते, पर दुख होता है कि वे ऐसा करने के बजाय चोरी, बेईमानी, लूट, छीन लेना, ज़बरदस्ती ले लेना, ज़बरदस्ती छीन लेना, ज़बरदस्ती चीज़ों को गायब कर देना, ये कैसी मानवता है? मानव सभ्यता किस मोड़ पर जा रही है? हमें इस बात को समझना होगा। अन्य व्यक्ति के धन, रुपए, संपत्ति या अन्य द्रव्य को हमें ये अपना बनाने की कोशिश, जबरन पा लेने की कोशिश, अनाधिकृत पा लेने की कोशिश की आदतों को छोड़ना होगा। तभी मानवता के सिद्धांतों पर हम खरे उतर पाएँगे।